नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है कि नए फार्मूले से होगा जुलाई में डीए का ऐलान, बदल गया है कैलकुलेशन का फार्मूला, ऐसे तय होगी सैलरी। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि नया फार्मूला क्या है। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितने भी न्यूज आते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, महंगाई भत्ते को लेकर एक नई अपडेट आ गई है। मार्च में डीए बढ़ने के बाद अब जुलाई में इसकी अलग बढ़ोतरी होगी, लेकिन जुलाई में महंगाई भत्ता कैलकुलेट होने का फॉर्मूला बदल जाएगा। बता दें कि केंद्रीय कर्मचारियों का डीए फिलहाल तीन प्रतिशत बढ़कर मिल रहा है, मतलब कुल डीए चौंतीस प्रतिशत तक पहुंच गया है। ऐसे में अब अगले महंगाई भत्ते में होने वाले चेंज चर्चा का विषय है। एक तरफ जहां ए आई सी पी आई इंडेक्स में लगातार गिरावट आ रही है, वहीं अब महंगाई भत्ते का कैलकुलेशन भी बदले हुए तरीके के साथ ही होगा। दोस्तों, महंगाई भत्ता केंद्र और राज्य के सरकारी कर्मचारियों को उनकी कॉस्ट ऑफ लिविंग के स्तर को बेहतर बनाने के लिए मिलता है। महंगाई बढ़ने के बाद भी कर्मचारियों के रहन सहन के स्तर पर कोई फर्क न पड़े, इसलिए यह अलाउंस सैलरी स्ट्रक्चर का पार्ट है। सरकारी कर्मचारी, पब्लिक सेक्टर के कर्मचारियों को महंगाई भत्ता और पेंशन धारकों को महंगाई राहत दिया जाता है। महंगाई भत्ते को लेकर श्रम मंत्रालय ने कैलकुलेशन का फॉर्मूला बदल दिया है। श्रम मंत्रालय ने महंगाई भत्ते के आधार वर्ष 2016 में बदलाव किया है। मजदूरी दर सूचकांक की एक नई सीरीज जारी की है। श्रम मंत्रालय ने कहा है कि आधार वर्ष 2016 बराबर सौ के साथ डब्ल्यू आर आई की नई सीरीज उन्नीस से उन्नीस सौ पैंसठ के आधार वर्ष की पुरानी सीरीज की आधार पर तय होगी। दोस्तों, 7thpaycommission के महंगाई भत्ते की मौजूदा दर को मूल वेतन से गुणा करने पर महंगाई भत्ते की रकम निकाली जाती है। प्रतिशत की मौजूदा दर बारह प्रतिशत है। अगर आपका मूल वेतन छप्पन हजार नौ सौ रुपये डी ए है तो छप्पन हजार नौ सौ गुणा में बारह बटे में सौ है। महंगाई भत्ते का प्रतिशत बराबर पिछले बारह महीने का सी पी आई का औसत माइनस एक सौ पंद्रह दशमलव सात छः। अब जितना आएगा उसे एक सौ पंद्रह दशमलव सात छः से भाग दिया जाता है, जो अंक आएगा उसे सौ से गुना कर दी जाती है।
दोस्तों, 7thpaycommission की सैलरी के तहत कैलकुलेशन के लिए कर्मचारियों की बेसिक सैलरी पर डीए कैलकुलेट करना होता है। मान लीजिए कि किसी केंद्रीय कर्मचारी की न्यूनतम बेसिक सैलरी पच्चीस हज़ार रुपये है तो उसका महंगाई भत्ता पच्चीस हज़ार का अगर चौंतीस प्रतिशत होगा तो पच्चीस हज़ार रुपये का चौंतीस प्रतिशत यानी पिचासी सौ रुपये होगा। और यह एक उदाहरण है। इसी तरह से बाकी सैलरी स्ट्रक्चर वाले भी अपनी बेसिक सैलरी के हिसाब से इसे कैलकुलेट कर सकते हैं। महंगाई भत्ता पूरी तरह से टैक्सेबल होगा और भारत में आयकर नियमों के तहत इनकम टैक्स रिटर्न में महंगाई भत्ते के बारे में अलग से जानकारी देनी होती है। मतलब आपको जितनी भी रकम महंगाई भत्ते के नाम पर मिलती है वह टैक्सेबल होगी और उसे टैक्स का चुनाव होगा। दोस्तों, महंगाई भत्ता दो तरह से मिलता है, पहला इंडस्ट्रियल डियरनेस अलाउंस और दूसरा variable dearness allowance. Industrial real allowance का संशोधन हर तीन महीने में होता है और यह केंद्र सरकार के पब्लिक सेक्टर में काम करने वाले कर्मचारियों के लिए होता है, सीपीआई के आधार पर होता है। और वेरिएबल डियरनेस अलाउंस का रिवीजन हर छः महीने में होता है और वेरिएबल डियरनेस अलाउंस का आंकलन भी सीपीआई के आधार पर ही होता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।